हलो एब्रिवन ये है साउथ इंडियन म्यूवी सरकारू वारी पाट्टा की ब्रीफ समरी पार्ट टो योकि महेज बावो और कीर्थी सुरेज की है तो चलिए हम समरी श्टार्ट करते हैं अगले सीन में कीर्थी सुरेज के पिता महेज बावो को अपने ऑफिस में बुलाते हैं और उसे बोलते हैं कि ठीक है तो मैं जितना पैसा चाहिए हम वो देने को राजी हैं लेकिन तो मैं मीडिया के सामने बोलना पड़ेगा कि मैं राजेंद्र नाजी को ब्लैक मेल कर रहा था हम जित्रा भी तेरा पैसा है वो बापस कर देंगे कीरती सुरेश के पिता राजे नाजी मीडिया को बलाते हैं और उसके सामने एनाउंस करते हैं कि ये जो है हमें ब्लैक मेल कर रहा था और ये बड़े बड़े घरानों को ऐसे ब्लैक मेल करता है पर ये खुद इस बात को कबूल करेगा और फिर महिज बाबो मीडिया के सामने कबूल करते हैं कि हां मैंने जो 10,000 डॉलर इनसे मांगने का या इनको उदार देने का जो बोला था वो जूट था मैंने ऐसा कोई 10,000 डॉलर इनको नहीं दिया इन्हें मुझे कोई भी 10,000 डॉलर बापस नहीं करने हैं इन्हें मुझे 10,000 करोड रुपे बापस करने हैं जो कि इन्हों ने मुझे से लोन की रूप में लिये थे ये सब सुनके सब चौनक जाते हैं कि यार इतनी बड़ी रखम इस लड़की ने कैसे दी इसको अगले सीन में कीर्थी सुरेश का मामा महिज बाबु को धमकी देने आता है क्यों रहे कैसे परिशन कर रहा है तो महिज बाबु को गुस्सा आ जाता है क्योंकि कीर्थी सुरेश का मामा जो है उसकी कॉलर पकड़ लेता है वो उसके एक चमाट देता है खीचके तो उसकी जो तो महिज बाबू बोलते हैं कि तेरे गार्ड जितना जादा गुस्सा करेंगे उतना तेरे में चमाट पड़ेंगे तो उसका मामा जो है वह उन्हें चुप कर दिता है कि भाई तुम लोग चुप रहो अगले सीन में राजिद नाजी महिज बाबू को फोन करते हैं और पूस तो पोस्ता है कि चलो अच्छी बात है तो दिल्ली में कहां पर मिलना है तो बोले कि डिस्टिक जेल हूँ मैं वहां पर आजाई है वह ही में मिलूगा तो राजिद नाजी जो है वो डिस्टिक जेल पहुंचते हैं जब वो डिस्टिक जेल पहुंचते हैं तो वहां पर दे दिया और उनको फर्जी वाड़ा का केज लगा दिया जिससे इनको जील हो गए तो राजिन नाजी असने लगते हैं तो महीज बाबु बताते हैं कि वो उनको कहां पर और कैसे मिली क्योंकि वो से डिरेक्टली नहीं जानते हैं फिर उनका कोई रिलेशन नहीं उसके साथ इयरपोर्ट पर एक इत्तुफाग से मिलेते वरना उनका कोई सम्मद नहीं है मैंने जब उनसे प्रॉलम पूची क्योंकि वो बहुत ज़दा परिशान थी तो उनको आपको हर वो चीज इनको लोटानी होगी जो जो चीज आपने इनसे चीनी है तो राजिन नाजी हसते हैं और बताते हैं कि चलू अच्छा है तुम दिली में हो मैं तुम किसी से मिलाता हूं तो फीवी हो तो वह अपने अपनी क्या है एक्टुलि इंडिया के फइनेस मिनिस्टर के पास जाते हैं उनसे मीटिंग करते हैं कि वो कि भसेज तो है meg euh warfare decep और भी अधर हायर ओफिसियल से मिलते हैं वो जाके तो महिज बावु को समझ में आता है कि यार ये काफी पावरफुल है इस तरीके से दाल नहीं गलेगी कुछ और करना पड़ेगा उसके बाद अगले शिन में महिज बावु एसविय बैंक जाते हैं जहां से राजे नाजी लान लिया था वो वहां पर मैंजर से मिलते हैं लेकिन मैंजर उनको इग्नूर कर रहा है बार बार किसी और को बिला कर या फिर किसी और पर आरोप रखिके वो उस पर कटाच कर रहा है तो मैंस बावो का दिमाग खराब हो जाता है बोलता है ये क्या तरीका है बाई गाड को बोलो पर इसको बलाओ गुंडागर्दी कर रहा है तो महीज वावो बोलते हैं कि गुंडागर्दी कर रहा है गुंडागर्दी किसे कहते हैं तो महीज वावो मैनेजर की चमाट मारता है खीच के इसे बोलता है गुंडाग के दूँगा कि कभी भी कितने भी दिन हो जाए मैं यहीं बैठा रहूंगा ना ऑफिस बंद होगा ना ओपन होगा ऐसा ही रहेगा यह तो मैंजर का देमाग करा हो जाता हैöglich जार्狂 सब्सक्राब्ध वरना दिक्कत हो जाएगी आप मान जाऊ लेकिन नहीं विलकुन नहीं तो उनमेंसे एक असिस्टन्ट मैंजर होते हैं जो हैंडिकेप होते हैं वो जब तक जो है टैप कर लेते हैं notice और बोलते हैं कि sir मैंने notice type कर लिया है और चलिए अपन राजिद नाज जी को notice देने के लिए चलते हैं तो महिस बावू उन सब की तरफ देखते हैं और बोलते हैं कि तुम handicap नहीं हो यह लोग handicap हैं सलाम है तुमारी सोच को और मैं वादा करता हूं कि एक गंटे के अंदर तुम अपनी चीहार पर बैटे हूए पाहूगे तो अधि बहुत je जभटें आदा पर पर राजिदा जीके घर जा रहे होते हैं कि हर एक चपे पर इतने सारे गुंडे इखटे हुए होते हैं कि वहाँ से निकलना संबब नहीं है आदा आदा एक एक किलोमेटर पर बहुत सारी संक्याम है इतने सारे गुंडे रहते हैं और उसको धमकी देते हैं कि बापस चला जा वरना यहां से जिंता नहीं जाएगा तो बैंक एंकली बोलता है, gamma सर बापस चलिए यहे लोग बहुत ज्यादा है और हो सकता है यह लोग हमें मार भी सकते हैं तो महिज बापस ले लेते हैं और उसके बाद महिज बापस लेकर आते हैं और full speed say truck चलाते हैं कि जिसको सामने आना है वो आ जा है और जिसको हटना है वाड़ जा है लेकिन वो ट्रक नहीं रोकेंगे और फुल स्पीड चे ट्रक चलाते हुए चले जाते हैं और इसी तरह जो है वो राजिन नाजी की घर पर पहुंच जाते हैं अगले सीन में कीरती सुरेस USA से बापस इंडिया आ जाती है और उनके मामा उन्हें बताते हैं कि दस हजार डॉलर की बात नहीं है दस हजार करोड रुपे की बात है उसने जीजाजी से दस हजार करोड रुपे मांगे है कोई जैसी उसको छोड़ के चले गई आपके चक्कर मे तो खीरती सुरेस का दिमाग करा हो जाता है कि यार ऐसी कोई सी जैसी चोड़ की चली गई तो वो दोनों बैटके प्लान बनाते हैं कि जैसी की बार में डिटेल निकाली जाए और उसको बापस लाया जाए जिससे ये हमारे से इतने पैसे ना मांगे और हमारा पीछा वैसे मीटिंग खतम होने के बाद बापस जाने वाले होते हैं कीरती और उसके मामा तो महिस बापू बोलते हैं कि आज रात के लिए कीरती को यहीं चोड़ जाओ और तुम जाओ तो कीरती का मामा बोलता है तुमारा दमाग करब हो गए क्या बोल रहा है बोला नहीं एक बार यहाँ छोड़के जाओ और जाओ यहां से बोलता है क्या बोलता है क्या बोलता है क्या बोलता है क्या पैर पैर रखके सोंगा अगर तुझे बैटके देखना तो तु भी बैट के देख बड़े आज यहीं रहेगे तो कीरती के मामा मान जाते हैं और वो उसे छोड़ के चले जाते हैं अब होता है कीरती के मामा को ब्लैक मेल करने का सिलसला जब अगले दिन फॉन करता है कि तुम कीरती को ले के आओ कीरती के माम बोलता है कि हाँ कोई दिककर नहीं रहने हो दो मता हो तो किरती को पर लेकर मैस बाबो के पास चला जाता है तो मैज बावो कीरती से बोलते हैं कि इडली डौसा वगरा बनाओ और खाना खाएंगे कीरती बोलते कि मुझे तु बनाना नहीं आता है बोल नहीं बनाना तो सीको लेकिन बनाओ मेरे लिए तो कीरती जैसे तैसे करके उसके लिए खाना बना देती है अब मैज बाबू को कीर्थी को और परेशन करना सूजता है तो वो बोलता है कि मैं खाना नहीं खाऊंगा और तुम मुझे खिलाओ मैं खाना जबर्दस्ती खिलाओ मुझे खाना तो कीर्थी से खिलाने की कोसिस करती लेकिन वो नहीं खाते तो उसका मुह पकड़के जवर्दस्ती उसके मुह में डाल देती है अब यह अगला सीन होता है सोने वाला तो कीरती सुरेश जो है वो सो जाती है चुपचा बैड़ पर और महेज बाबु उसके पैर पैर रखके चुपचा सो जाते है और यह सिलसला जो है वो कई दिन लगातार चलता रहता है कई दिन अगला सीन एक दिन अचानक से महेज बाबु ने कीरती सुरेश को बुलाना बंद कर दिया अब कीरती सुरेश अपनी माँ के साथ बैर पर सो रही थी तो उसे नींद नहीं आ रहे थी क्योंकि उसे पैर पर पैर रखके सुलाने की आदत हो चुकी थी तो कीरती सुरेश अपनी माँ से बोलती है कि माँ मेरे पैर पर पैर रखो ना मुझे नींद नहीं आ रहे है माँ बोलती क्या रखो ना क्या क्या कर रहे हो तो कीर्थी की माँ कीर्थी के पैर पर पैर रखती है तो उसे बोलते हैं नहीं पैर अठाव वो फिलिंग नहीं आ रही और ऐसे करके वो अलग करके सोजाती है अगले सीन में SBI ने जो नोटिस दिया था राजिन नाथ को उसको सुप्रीम कोर्ट ने इस्टे ओर लगा दिया था कि कोई भी जो है 6 महीने तक राजिन नाथ जी से किसी प्रकार की रिकवरी नहीं करेगा तो महिस बावो का दिमाग कराब हो जाता है कि यार ये क्या मतलब है सुप्रीम कोर्ट जो देश का सबसे बड़ा जुडिशरी है वो ऐसे बोल रही है तो राजिन नाथ महीस बावो को फोन करते हैं और बोलते हैं कि पता चला मेरी पावर का देख सुप्रीम कोर्ट से कैसे ओर राया है कि 6 महीने तक कोई भी रिकवरी या कुछ भी एक्सन जो है वो राजिन नाथ जी कहेंगे इस्ट नहीं लिया जाएगा अब बोल अफ क्या कर सकता है तो ये सब बात उसके फैमिली बाले भी सुन रहे थे तो बड़े सौक हो गई कि यार हमारे पापा ने 200 जार करोड का लोन ले रखा है और हमें पता भी नहीं हम लोन के पैसे से हैस मार रहे है अगले सीन में जब महिस बाबो अपने रूम में एंटर करते हैं तो वो कीर्ती सुरेश को वहां पर बैटा हुआ पाते है तो वो सौक हो जाते है ये क्या सीन है यार इतने दिन से मैंने से नहीं बुलाया तो ये अचानक से खुद अपने आप से आ गई कीर्ती सुरेश महिस बाबो को चेक्स देने आए थी जो कि ब्लैंक चेक थे वो कह रही थी कि आपको जितने पैसे चाहिए इन चेक्स में लेखो और आप यहां से चले जाओ क्योंकि मेरे पापा बहुत खतरनाक है और ये जो चेक्स हैं वो से उसके पिताने बढ़े पर दिये थे अगले सीन में कीर्ती सुरेश रूम से बाहर निकलती है बाहर उसे गजरेवाला मिलता है तो उसे गजरा लेती है और चल देती है तो गजरेवाला बोलता है कि मैम इसके पैसे तो देखे जाओ तो कीरती सुरेश बोलती है कि वो जो पीछे साप कड़े हैं वो इसके पैसे देंगे और मुस्करा कर चली जाती है अगले सीर में महिज बावो के अंकल को बैंक वाले परिसान करते हैं उन्होंने दो मेने की EMI नहीं बरी थी इसलिए वो इसे रिकवरी के लिए आते हैं कि पैसे क्यों नी बरे हमाँ पैसे अभी क्या बीचिये तो बोलते हैं कि मेरी पतनी की तवियत खराब थी तो मैं पैसों के इंतिजाम नहीं कर पाया 2 मेने से लेकिन इस बार में पूरा पक्का बढ़ दूंगा लेकिन वो बद्दीमी जी करते हैं तो महीज बाबो एक जमा के चमाट मारते हैं और बोलते हैं कि इज़त से बात करो जो राजे ना दसजार करोड रुपे लौन ले रखा है उससे सरसर करके बात करते हो यहां ऐसे बात कर झाल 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 झाल